नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ एट एट। सिक्किम के नाथूला इलाके में हिमस्खलन हुआ है और कई सैलानी वहां पर उस समय मौजूद थे। सत्ताईस लोगों को निकाल लिया गया, बीस को बचा लिया गया और सात लोगों की मौत की खबर है। घायलों को अस्पताल ले जाया गया है, बारह का इलाज चल रहा है। आपको बता दें और जो बाकी लोग थे छुट्टी दे दी गई है उन्हें जो ठीक है। और फिलहाल ये ऑपरेशन अब रेस्क्यू ऑपरेशन समाप्त कर दिया गया है। कहा यह जा रहा है कि पर्यटकों को थर्टींथ माइल तक जाने की अनुमति दी गई थी, लेकिन शायद इसकी अनदेखी हुई और फिफ्टींथ माइल तक चले गए और जिसकी वजह से वो हिमस्खलन की चपेट में आ गए। National Council of Education Research and Training ने ग्यारहवीं और बारहवीं क्लास की किताबों के कई चैप्टर्स हटा दिए हैं। इतिहास, नागरिक शास्त्र और हिंदी के सिलेबस में कुछ बदलाव किए गए हैं। एन सी ई आर टी के मुताबिक मुगलों से संबंधित चैप्टर्स के साथ कुछ अन्य पाठ पाठ्यक्रम से हटाए गए।
अब ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्र उन मुगलों के बारे में नहीं पढ़ पाएंगे जिन्होंने देश पर दो सौ पैंतीस साल राज किया और देश को ताजमहल से लेकर हुमायूं का मकबरा और लाल किले से लेकर फतेहपुर सीकरी शहर बना दिया। सी बी एस ई बोर्ड से पढ़ाई करने वाले छात्र एन सी ई आर टी की किताबें पढ़ते हैं और एन सी ई आर टी ने पाठ्यक्रम कम करने के नाम पर ऐसे चैप्टर्स हटा दिए हैं। सिर्फ मुगलों के बारे में ही नहीं, कई विषयों के पाठ्यक्रमों के कई अहम पाठ हटा दिए गए हैं। नागरिक शास्त्र की किताब से the cold war era और U S hegemony in world politics के चैप्टर हटाए गए हैं। हिंदी की किताब से फिराक गोरखपुरी की गजल को हटा दिया गया है। हिंदी की अंतरा भाग दो किताब से सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का चैप्टर गीत गाने दो मुझे को भी हटा दिया गया है। किताब स्वतंत्र भारत में राजनीति के दो चैप्टर हटाए गए हैं, जिनके नाम हैं जन आंदोलन का उदय और एक दल के प्रभुत्व का दौर। इन चैप्टर्स में भारतीय जनसंघ, सोशलिस्ट कम्युनिस्ट पार्टी और कांग्रेस के प्रभुत्व के बारे में पढ़ाया जाता था। इन बदलावों को लेकर एन सी ई आर टी के निदेशक प्रोफेसर दिनेश सकलानी का कहना है कि कोविड की वजह से पाठ्यक्रम को कम करना था और बिना भेदभाव के एक्सपर्ट कमेटी ने पाठ्यक्रम तय किया है।
हमने पिछले साल तीन महीने तक पूरे मीडिया को और समाज को और देश को अवगत कराया था कि ये कैसे हटाया, क्या क्या हटाया। ठीक है, प्रक्रिया के अंदर जो हट गया हट गया, उसमें क्या बात है। अगर मुगल हट गया तो हट गया, क्या क्या फर्क पड़ता है, और जगह पढ़ लिया बच्चों ने। एन सी ई आर टी की तरफ से किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाता है और ये एक अकादमिक रूप से इस काम को किया जाता है और एन सी ई आर टी करती है, इसमें कोई उसकी बात नहीं है।
मामला बच्चों की शिक्षा से संबंधित है तो विपक्ष से आवाज उठनी लाजमी है। यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने ट्वीट कर कहा कि राम की शक्ति पूजा जैसी कालजयी रचना के लेखक सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की एक रचना को एन सी ई आर टी के पाठ्यक्रम से हटाया जाना अत्यंत आपत्तिजनक है। भाजपा सरकार स्पष्टीकरण दे और तुरंत उत्तर प्रदेश के अन्य कवियों की भी हटाई गई रचनाओं को फिर से शामिल करवाए।
उठकर पलटकर जाकर हाथ मिला के एन सी ई आर टी में मुगलों की तारीख को मिटाया जा रहा है और चीन हमारी प्रेसिडेंट को मिटा रहा है।
तो ओवैसी ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी।
चीन के ऊपर देश के प्रधानमंत्री एक शब्द नहीं बोलते, फैक्ट्स को छुपाया जाता है और वीक रिस्पांस है। तीन चीजों की वजह से चीन ही हरकत कर रहा है। अब आप बोलिए क्या हमारा रिस्पांस है? कुछ नहीं है, हम नहीं माने। अरे क्या आपके आपके देश के इलाकों का नाम मिटा रहा है।
पाठ्यक्रम में हुए बदलाव बीजेपी की विचारधारा के अनुरूप हैं तो बीजेपी नेता खुश नजर आए।
जो अच्छी चीजें देश की पढ़ाई जानी चाहिए थी पहले से, वो नहीं पढ़ाई जा रही, उससे छिपाया गया, सच को छिपाया गया, झूठ को पढ़ाया गया। आज सच को पढ़ाने की तैयारी है, उसका welcome.
फिलहाल इन आरोप और प्रत्यारोपों के दौर में छात्रों को वही पढ़ना पड़ेगा जो एन सी ई आर टी ने निर्धारित किया है। जो मुगलों का इतिहास हटाया गया हो या फिर इस्लाम के कुछ चैप्टर्स या फिर कांग्रेस संबंधित या कम्युनिस्ट संबंधित कुछ चैप्टर्स हटाए गए हैं, वो साफ तौर पर हम समझ सकते हैं क्योंकि बीजेपी के तमाम नेता इस परिवर्तन को लेकर के काफ़ी खुश भी हैं और इसको लेकर के बयान भी दे रहे हैं। सहयोगी सचिन गुप्ता के साथ दिल्ली से Saurabh Shukla, N D T V India.
Karnataka विधानसभा चुनावों के लिए उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट तैयार करने के लिए आज दिल्ली में कांग्रेस की बैठक हुई। इस बैठक में राहुल गांधी के अलावा कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धरमैया और प्रदेश अध्यक्ष डी के शिवकुमार भी शामिल हुए। हालांकि इस बैठक से पहले कर्नाटक कांग्रेस की अंदरूनी कलह भी खुलकर सामने आ गई। बताया जा रहा है कि राहुल गांधी ने यहां इस बैठक में नेताओं से साफ कहा है कि अपने मतभेद दूर करें। मल्लिकार्जुन खड़गे भी ने यही बात दोहराई। राहुल गांधी ने भी कहा कि हर सीट के लिए एक नाम दें। हुआ यह है कि सिद्धरमैया ने साफ किया है कि वही मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं। एनडीटीवी से बातचीत में सिद्धरमैया ने माना कि उनके साथ साथ डी के शिवकुमार भी मुख्यमंत्री पद की रेस में हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी दावा कर दिया कि अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो पार्टी आलाकमान मुख्यमंत्री के चुनाव में कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा और विधायक दल अपनी मर्जी से नेता का चुनाव करेंगे।
You've said this.
See, I am a, I am also an aspirant for the Chief Minister post.
Yes. Yes.
Mister D K Shivakumar is also an aspirant for the Chief Minister's post.
Yes.
In democracy, these things are happening, do happening. Nothing wrong in that. Ultimately, the newly elected M L As, they have to elect
Okay, so the majority comes.
Legislature, leader of the legislature party.
Mm.
And ultimately High Command has to take a decision. So that is the democratic procedure. That question does not, High Command will not take a decision on its own.
Okay.
Go by the opinion of the newly elected M L A.
की बैठक में क्या हुआ इस पर कांग्रेस के जो राज्य के प्रभारी रणदीप सुरजेवाला ने जानकारी दी।
The screening committee and the Central Election Committee met again today. We have again decided on a number of seats, which you will know once we release the seats by late today. And again unanimously, the screening committee and the Central Election Committee has decided a further list of candidates.
तो इस साल पांच राज्यों के चुनाव और अगले साल लोकसभा चुनाव के मद्देनजर बीजेपी अब अनुसूचित जाति के वोटरों को लुभाने के लिए नया अभियान चलाने जा रही है। पार्टी अध्यक्ष ने कहा है कि विपक्ष पर जो आज ये बैठक हुई कि विपक्ष पर पलटवार करते हुए भी भाषा का भी ध्यान रखें। बीजेपी के स्थापना दिवस यानी छह अप्रैल से सामाजिक न्याय सप्ताह मनाएगी।
दिल्ली के बीजेपी मुख्यालय में मंगलवार को राष्ट्रीय महासचिवों के साथ बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने मुलाकात की। इस बैठक में पांच राज्यों के चुनाव में बीजेपी की चुनावी रणनीति और छह अप्रैल से चौदह अप्रैल तक सामाजिक न्याय सप्ताह मनाने की तैयारियों की समीक्षा भी की गई। बीजेपी सामाजिक न्याय सप्ताह को देश भर में जोर शोर से मनाएगी। इसके तहत छह अप्रैल को बीजेपी के स्थापना दिवस पर मोदी कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। ग्यारह अप्रैल को ज्योतिबा फुले और चौदह अप्रैल को अंबेडकर की जयंती को धूमधाम से मनाया जाएगा। राज्यों के प्रदेश अध्यक्षों को अनुसूचित जाति के लोगों के बीच कार्यक्रम करने को भी कहा गया है। इस अभियान के तहत अनुसूचित समाज के दो लाख बस्तियों तक पहुंचने की कोशिश है।
उस दिन प्रधानमंत्री जी का उद्बोधन होगा। उद्बोधन से पहले सभी कार्यालयों में ध्वजारोहण होगा और प्रधानमंत्री हमारा मार्गदर्शन करेंगे। उस मार्गदर्शन पर हम आगे चलने का संकल्प लेंगे।
इस साल पांच राज्यों के चुनाव हैं। सामाजिक न्याय के मामले पर डी एम के भी तमिलनाडु में कार्यक्रम कर रही है, जहां तेरह विपक्षी पार्टियों के नेता भी पहुंचे हैं। यही वजह है कि चुनाव के मद्देनजर बीजेपी की अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग के मतदाताओं को साधने की रणनीति के तौर पर इसे देखा जा रहा है।
अभी भी हम न्याय की अवधारणा से बहुत दूर हैं। अभी भी देश के लोगों को, खासतौर पर अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग और माइनॉरिटी के लोगों को न्याय नहीं मिल रहा है। लेकिन आज के इस प्रयास से पूरे देश का विपक्ष एकजुट होगा।
कई दशकों से सामाजिक न्याय पखवाड़ा मनाती आ रही है।
पिछली बार भी मनाया था, उससे पिछली बार भी मनाया था। और जो नेता टिप्पणी कर रहे हैं उनके जन्म से पूर्व भी भारतीय जनता पार्टी जनसंघ की सामाजिक कमिटमेंट है।
दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश के उन्नीस आरक्षित सीटों में से चौदह पर बीजेपी को कामयाबी मिली, जबकि दो हज़ार बाईस के उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में चौदह फीसदी अनुसूचित जाति के वोट लेकर बीजेपी ने सवर्ण पार्टी का मिथक तोड़ दिया है। अब इसी तरीके की रणनीति वो पूरे देश भर के चुनाव में अपनाना चाहती है और ये उसी दिशा में एक पहल भर है। दिल्ली से राकेश कुमार सिंह के साथ रवीश रंजन शुक्ला, NDTV India.
पश्चिम बंगाल में तनाव बना हुआ है। कुछ दिनों की हिंसा के बाद आज हालात संभले रहे। हालांकि कल रात हुगली के रिश्रा इलाके में जो रेलवे स्टेशन है वहां हिंसा हुई थी, जहां कुछ लोगों ने पथराव किया और रेलवे की संपत्ति को नुकसान पहुंचाया। राज्यपाल सीवी आनंदा बोस ने हुगली में हिंसा प्रभावित क्षेत्र का दौरा किया और साथ ही आज गृह मंत्रालय ने बीजेपी सांसद सुकांतो मजुमदार के पत्र के ऊपर पश्चिम बंगाल सरकार से एक रिपोर्ट मांगी है।
We will take strict action against the wrongdoers. People of Bengal have suffered enough. No more of the suffering. People have a right for peaceful living. That right will certainly be established at any cost. Yes, the forces of evil will certainly be contained, destroyed. This is going to be the final solution to this destructive trend.
A I M I M के अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि हिंसा रोकना राज्य सरकार की जिम्मेदारी होती है और राज्य सरकार इसमें नाकाम रही।
जो वायलेंस होता है उसकी जिम्मेदारी स्टेट गवर्नमेंट पर आयद होती है, वो उनकी नाकामी है। और जो प्रोसेशन निकालते हैं उन पर भी जिम्मेदारी आयद होती है कि उनका प्रोसेशन निकाला गया, उनकी भी जिम्मेदारी होती है कि वायलेंस को ना होने दें।
और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा है कि दंगों को आपराधिक हिंसा उन्होंने बताया और कहा कि हम दंगा नहीं करते हैं और ना ही ये बंगाल की संस्कृति है।
দাঙ্গা করাটা বাংলার সংস্কৃতি নয়। দাঙ্গা আমরা করি না, মানুষ কখনো দাঙ্গা করে না। বিজেপির লোকেরা আজকে পারে না, তাই দাঙ্গা করবার জন্য বাইরের গুন্ডাদের ভাড়া করে নিয়ে আসে। এবং এটাকে আমি বলতে চাই দাঙ্গা নয়, it's a criminal violence. এটা হচ্ছে ক্রিমিনালদের নিয়ে ভায়োলেন্স করা। যে ছেলেটার ছবি আপনারা টিভিতে দেখেছেন, বন্দুক নিয়ে নৃত্য করছে রামনবমীর মিছিলে, রামচন্দ্র কি তাকে কানে কানে বলেছিল যে আমার কথা তোমরা বন্দুক নিয়ে মিছিল করো আর বন্দুক নিয়ে তাক করো?
राजस्थान में राइट टू हेल्थ बिल के खिलाफ सत्रह दिन से हड़ताल कर रहे प्राइवेट डॉक्टर्स ने हड़ताल आज समाप्त कर दी। सरकार और डॉक्टर्स के बीच राइट टू हेल्थ बिल को लेकर जो कुछ बदलाव के बाद ही सहमति बनी और ये बदलाव ये है कि पचास बिस्तर से कम के अस्पताल को राइट टू हेल्थ से बाहर किया गया है। रियायती दर पर जमीन ना लेने वाले अस्पतालों को राइट टू हेल्थ से बाहर किया गया है। साथ ही अब सरकार और डॉक्टर्स मिलकर तय करेंगे कि इमरजेंसी की परिभाषा क्या हो। डॉक्टर्स ने सरकार के साथ अग्रीमेंट साइन किया है। प्राइवेट अस्पताल बंद पड़े हुए थे और डॉक्टर्स के साथ रेजिडेंट्स ने भी हड़ताल को समर्थन करते हुए इसका बहिष्कार किया था। और आपको बता दें, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जब ये हड़ताल समाप्त हुई तो ट्वीट कर कहा है, मुझे प्रसन्नता है कि राइट टू हेल्थ पर सरकार और डॉक्टर्स के बीच अंततः सहमति बनी और राजस्थान राइट टू हेल्थ लागू करने वाला देश का पहला राज्य बना है। मुझे आशा है कि आगे भी डॉक्टर्स पेशेंट्स रिलेशनशिप पूर्ववत यथावत रहेगा। वर्ल्ड बैंक ने भारतीय अर्थव्यवस्था पर अपनी ताज़ा रिपोर्ट में कहा है कि दो हज़ार तेईस चौबीस के दौरान जीडीपी विकास दर छह दशमलव तीन प्रतिशत रहने वाली है। पहले ये अनुमान छह दशमलव छह प्रतिशत का था। हालांकि पिछले साल की तरह इस साल भी Bharat one of the fastest growing economy बना रहेगा।
मौजूदा साल में भारतीय अर्थव्यवस्था की रफ्तार छह दशमलव तीन फीसदी रहने का अनुमान है।
Thank you, Sudeep. Thank you. Um, uh, good morning.
मंगलवार को वर्ल्ड बैंक ने अपनी India development update report में इस बारे में आकलन जारी किया।
Uh, hello, friends. Uh, thank you for joining us uh, the World Bank today for.
अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में मंदी के आसारों को देखते हुए वर्ल्ड बैंक ने दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस के दौरान भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट के पूर्वानुमान को दिसंबर दो हज़ार बाईस के अनुमानित छह दशमलव छह फीसदी से घटाकर छह दशमलव तीन फीसदी कर दिया है। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक खपत में धीमी वृद्धि और अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में चुनौतियों को देखते हुए ये बदलाव किया गया है। छह पॉइंट छह परसेंट आपने प्रोजेक्ट किया था दिसंबर दो हज़ार बाईस में, अब आपने छह पॉइंट तीन परसेंट प्रोजेक्ट किया है, इसकी वजह क्या है?
तो अगर आप मेरे से पूछते हो दो reasons, moderation in consumption growth और चैलेंजेस एक्सटर्नली, इस इस वजह के लिए हमने रिवाइज करा है मार्जिनली हमारा फोरकास्ट।
जी। वर्ल्ड बैंक का आकलन है कि मौजूदा साल में महंगाई के मोर्चे पर चुनौती कम होगी और रिटेल इन्फ्लेशन छह दशमलव छह फीसदी से घटकर पांच दशमलव दो फीसदी हो सकता है। वर्ल्ड बैंक के सीनियर इकोनॉमिस्ट ने एनडीटीवी से कहा कि आर्थिक मोर्चे पर ग्लोबल स्तर पर चुनौतियों के बावजूद भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में बना रहेगा।
इस साल भी आ, हमारा असेसमेंट है कि इंडिया One of the fastest growing economies रहेगा। uh, जो slow down, deceleration activity, economic activity last year हमने देखा था ग्लोब में, अगर वो कंटिन्यू करेगा इस ईयर, इंडिया uh, का जो परफॉर्मेंस होएगा, हमारा एक्सपेक्टेशन है वो अभी भी टॉप फ्यू कंट्रीज़ में होएगा।
उद्योग संघ एसोचैम ने वर्ल्ड बैंक की ताजा रिपोर्ट का स्वागत किया है। हालांकि महंगाई नियंत्रित करने के लिए आर बी आई ने पिछले एक साल में रेपो रेट में जो बढ़ोतरी की है, उस पर उद्योग जगत अब रोक चाहता है।
आपको लगता है रेपो रेट में अपवर्ड रिवीजन से बचना चाहिए आर बी आई को?
देखिए, हो सकता है कि एक रेपो रेट में रिवीजन फिर हो, लेकिन सिग्नल ज़रूर रहना चाहिए कि बस अब ये अंतिम चरण पर है।
अब देखना होगा मुंबई में चल रही आर बी आई की मॉनेटरी पॉलिसी समिति की बैठक के बाद छह अप्रैल को गवर्नर रेपो रेट को लेकर क्या घोषणा करते हैं। दिल्ली से कैमरा पर्सन मोहम्मद के साथ हिमांशु शेखर, NDTV India.
चीन ने अरुणाचल प्रदेश की ग्यारह जगहों के नाम बदल दिए हैं। ये तीसरा मौका है जब चीन ने इस तरह की हरकत की है। दो हज़ार इक्कीस में भी पड़ोसी देश ने अरुणाचल प्रदेश की पंद्रह जगहों के नाम बदले थे। भारतीय विदेश मंत्रालय ने चीन के रवैये पर सख्त ऐतराज जताया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा है कि भारत चीन के ऐसे प्रयासों को सिरे से खारिज करता है। उन्होंने कहा कि अरुणाचल प्रदेश भारत का अभिन्न अंग है और रहेगा। दिल्ली पुलिस ने पहली बार देश के बाहर एक बड़े ऑपरेशन को अंजाम देकर एक मोस्ट वांटेड गैंगस्टर को पकड़ा है। मैक्सिको से देश के टॉप टेन गैंगस्टर्स में शुमार दीपक पहल उर्फ बॉक्सर को पकड़ा गया। माना जा रहा है कि अगले एक दो दिन में वो भारत पहुंच जाएगा। दीपक पहल उर्फ दीपक बॉक्सर की दिल्ली पुलिस को लंबे समय से तलाश थी। पुलिस को जैसे ही पता चला कि दीपक मैक्सिको में है और वहां बैठकर दिल्ली और एन सी आर में लोगों से वसूली कर रहा है, दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की एक टीम मैक्सिको गई और इंटरपोल और एफ बी आई की मदद से दीपक को पकड़ लिया है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की मुश्किलें बढ़ गई हैं। अब उन पर adult film star Stormy Daniels को भुगतान के मामले में मुकदमा चलेगा। मैनहट्टन की ग्रैंड जूरी ने उनके खिलाफ आरोप तय करने को हरी झंडी दे दी है। कोर्ट में सरेंडर करने के लिए ट्रंप न्यूयॉर्क पहुंच चुके हैं। ट्रंप आपराधिक मुकदमे का सामना करने वाले अमेरिका के पहले पूर्व राष्ट्रपति हैं। आरोप तय हुआ है कि उन्होंने एक पॉर्न स्टार स्टॉर्मी डैनियल्स को एक लाख तीस हजार डॉलर के भुगतान की बात छिपाई। ये भुगतान दो हज़ार सोलह में अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव से पहले किया गया था। आरोप है कि ट्रंप के वकील माइकल कोहेन ने स्टॉर्मी को पैसे दिए थे। खुद कोहेन अगस्त दो हज़ार अठारह में ही अपना अपराध ये कबूल कर चुके हैं।
Thank you. During the campaign, I tried
हालांकि आपको बता दें, अब तक आरोपों को सार्वजनिक नहीं किया गया है। हाल के दिनों में ट्रंप ने अपने ऊपर चल रही जांच को लेकर आक्रामक टिप्पणियां भी की थीं।
can be.
और इसी के साथ फिलहाल अभी के लिए इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला NDTV India पर जारी रहेगा। नमस्कार।